हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बकरियों में होने वाले पोलियो एनिसेफेलोमलेशिया डिजीज़ के बारे में बताऊंगा। ये डिजीज़ क्या होती है, आपकी बकरियों में किस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, किससे आप इस तरह में किस तरह से ट्रीटमेंट किया जाता है, कौन से इंजेक्शन लगाए जाते हैं, किस तरह से आप अपनी बकरियों को बचा सकते हैं। क्योंकि बहुत से जो बकरी पालक हैं उनके जो बकरियों के अंतर्गत ये जब ये बीमारी हो जाती है तो बहुत कई बार उनकी जानलेवा भी हो जाती है और उन्हें कुछ समझ में भी नहीं आता कि ये क्या बीमारी हो गई है। तो पूरी डिटेल से बताया जाएगा, तो वीडियो को आप स्किप करके मैं देखना, वीडियो को पूरी देखना, वीडियो पूरी देख लेंगे, आज आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज हो जाएगा। देखो, मैं बकरियों के बारे में भी बहुत ही आपको सही सटीक सरल भाषा में अच्छे इंजेक्शनों के बारे में पूरी जानकारी आपको इस चैनल पर देता हूं। तो जितने भी जो बकरी पालक या भेड़ पालक हैं जो इस चैनल पर अभी नए जुड़े हैं, तो पहले आप इस चैनल को Subscribe भी कर सकते हैं और साथ में बेल आइकन को भी दबा सकते हैं ताकि हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। देखो, जब भी यदि आपकी बकरियों में इस तरह के सिम्टम्स मिलते हैं पोलियो एनिसेफेलोमलेशिया में, आपकी बकरियां अकड़ करके चलती हैं, आपकी बकरियों की जो गर्दन है वो टेढ़ी हो जाती है, एक साइड होती है, कई बार मरोड़ लेती हैं और बकरियां चिल्लाती भी हैं और कई बार बकरियां लंगड़ा करके भी चलती हैं, कभी गिर जाती हैं। इस तरह के सिम्टम्स आपने अपनी बकरियों में देखे होंगे और आप घबरा भी चुके होंगे कि आपकी बकरियों में इस तरह की दिक्कत हो जाती है तो क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए। और यदि बकरियां जिस ये होता क्यों है, ये देखो, जब भी यदि आपकी बकरियों में इस तरह की जो डिजीज़ होती है, लंगड़ा करके चलना, चिल्लाना, गर्दन टेढ़ी करना, या ऐसा लगता है जैसे गर्दन टूट गई हो, मरोड़ करके चलना, गिर जाना, इस तरह के सिम्टम्स आपकी बकरियों में देखने को मिलते हैं। इस तरह के सिम्टम्स अदर बीमारियों में भी देखने को मिलते हैं, जिस प्रकार से मेनिनजाइटिस है, गिड है, उसमें भी इस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। लेकिन इसके अंदर आपकी बकरियों में ये डेफिशिएंसी होती है विटामिन B1 Deficiency, यानी विटामिन B1 यानी थायमिन की कमी के कारण ये होती क्यों है। यदि आपकी बकरियों में जो आहार या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसमें यदि आपकी बकरियों को विटामिन B1 पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाती है, या जिन बकरियों को हरा चारा कम मात्रा में मिलता है वहाँ पर इस बकरियों में इस तरह की दिक्कत देखने को मिलती है। या आप अपनी बकरियों को प्रॉपर मात्रा में इस तरह का जो मिनरल है या मिनरल मिश्रण या कुछ इस तरह का जो पाउडर आप अपनी बकरियों को नहीं दे पाते हैं, उसकी वजह से भी आपकी बकरियों में डेफिशिएंसी देखने को मिलती है। यानी कई कारण हो सकते हैं आपकी बकरियों के अंतर्गत। रही बात मेनिनजाइटिस और गिट के बारे में भी आपको आने वाले समय में इस चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो मिलेगी कि क्या है, कौन से ट्रीटमेंट करना चाहिए। यदि जब भी यदि आपकी बकरियों में इस प्रकार की यदि दिक्कत हो जाती है, इस तरह के सिम्टम्स यदि आपकी बकरियों में देखने को मिलते हैं, तो आपको क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए। सबसे पहले तो मैं बताता हूं कि इसके लिए आपको जो विटामिन B1 का जो एक इंजेक्शन आता है, उस इंजेक्शन का प्रयोग आप अपनी बकरियों में ज़रूर करवाना चाहिए। जिस तरह से इंजेक्शन आता है बेरीविन, जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है इंजेक्शन बेरीविन, ये विटामिन B1।
बहुत ऐसे इंजेक्शन आते हैं जिसके अंतर्गत आप विटामिन B1 होते हैं, लेकिन अकेला विटामिन B1 चाहिए यदि अच्छा रिजल्ट लेना है तो। तो विटामिन B1 का बेरिविन या अदर इंजेक्शन आते हैं, थायमिन के नाम से आते हैं, तो इस इंजेक्शन का आपको प्रयोग करना है। ये इंजेक्शन आप अपनी जो बकरियां हैं जिनका बॉडी वेट 50 केजी तक है तो इन्हें आप 5 ml intramuscular ये इंजेक्शन आप अपनी बकरियों को लगवा देना है यदि आप अपनी बकरियों को बचाना चाहते हैं तो 5 ml। यदि बकरियों का बॉडी वेट और भी ज़्यादा है, 100 केजी के लगभग है, तो आप इसे 7 ml intramuscular ये इंजेक्शन का प्रयोग आप अपनी बकरियों में करवा सकते हैं। यदि बकरियों का बॉडी वेट कम है, जिस प्रकार से 10 केजी है तो 1 ml, 20 KG है तो 2 ml, 30 KG है तो 3 ml का प्रयोग आप इसका करवा सकते हैं। ये तो है विटामिन B1 का। बहुत ही ज़्यादा इस इंजेक्शन की ज़रूरत पड़ती है। ये इंजेक्शन लगाए बिना आपकी बकरियां बिल्कुल भी ठीक नहीं हो पाएंगी। और साथ साथ इसके अंतर्गत आपको इंजेक्शन की ज़रूरत पड़ती है फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन साल्ट का जो इंजेक्शन आता है, दर्द का, जो बकरियां दर्द करती हैं, चिल्लाती हैं, तो फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन इंजेक्शन का भी प्रयोग करना है। ये इंजेक्शन आपको 1 से 2 ml intramuscular आप अपनी बकरियों को लगवा देना है। ये इंजेक्शन भी आपकी बकरियों के लिए बहुत ही ज़्यादा सेफ होती हैं। जिन बकरियों का बॉडी वेट 50 केजी तक है 2 ml प्रयोग कर सकते हैं, या 100 केजी तक है तो इसका 3 ml तक प्रयोग कर सकते हैं। जिन बकरियों में अंदर इस तरह की दिक्कत हो या बड़ों में बड़ी बकरियों जिनका बॉडी वेट ज़्यादा है कम है तो आप इसे 1 ml इस इंजेक्शन का भी प्रयोग करवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपकी बकरियों में देखने को मिलेगा। रही बात यदि इस तरह की यदि दिक्कत यदि आपकी बकरियों में हो जाती है तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो इसके लिए आप अपनी बकरियां, ज़रूरी नहीं कि आपकी बकरियां प्रेग्नेंट हो या नॉन प्रेग्नेंट हो, प्रेगनेंसी में भी हो सकता है। तो जो भी मैं आपको ये ट्रीटमेंट बताऊंगा वह ट्रीटमेंट बताऊंगा आपकी बकरियों के लिए सेफ रहे। तो ये इसमें आप आइसोफ्लूइड जो इंजेक्शन आता है इस इंजेक्शन का प्रयोग आप अपनी बकरियों में करवा सकते हैं। ये भी बहुत ही अच्छा इंजेक्शन है। ये इंजेक्शन की डोज आप जिन बकरियों की बॉडी वेट 50 केजी तक है तो 2 ml intramuscular ये आइसोफ्लूइड जो इंजेक्शन Isoflupredone साल्ट का आता है, इस इंजेक्शन का प्रयोग आप अपनी बकरियों में करवा सकते हैं। जिनका बॉडी वेट 30 केजी तक है तो उससे आप 1 ml intramuscular आप अपनी बकरियों में ये इंजेक्शन लगवा सकते हैं यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है, और बॉडी वेट के अनुसार इसकी डोज घटाई या बढ़ाई जा सकती है, तो इस इंजेक्शन का भी प्रयोग करना है। एक और बताना चाहता हूँ कि इस तरह की जो ये बीमारी है, इस तरह से आपको लगता है कि ये न्यूरो से संबंधित बीमारी हो गई है, नर्वाइकल से संबंधित बीमारी है, तो आपको बेटर रिजल्ट के लिए आपको न्यूरो के से संबंधित कोई इंजेक्शन है उस इंजेक्शन का भी प्रयोग आप अपनी बकरियों में करवा सकते हैं। जिस तरह से मैं इंजेक्शन का प्रयोग करता हूँ मिकोवेट अक्सल का, जो आपको दिख रहा है ये मिकोवेट एक्सल, तो ये आप एक से दो एम एल आप अपनी बकरियों में इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस दोनों रूट से आप इस मिकोवेट एक्सल का भी प्रयोग कर सकते हैं, जिसके अंदर साल्ट है मिथाइल कोबालामिन। या ये यदि उपलब्ध नहीं होता है तो मिथाइल कोबालामिन डबल स्ट्रेंथ में यदि आपके पास किसी कंपनी का अदर कंपनी का इंजेक्शन उपलब्ध होता है तो उस कंपनी का भी आप ये इंजेक्शन प्रयोग करवा सकते हैं। देखो ये इंजेक्शन जो यदि जिनका बॉडी वेट ज़्यादा है तो तीन एम एल तक भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग करवा सकते हैं। देखो ये मैंने जो चार इंजेक्शन आपको बताए ये सबसे बेस्ट स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है पोलियो एनिसिपेलो मलेशिया में बकरियों में गर्दन टेढ़ी करना, चिल्लाना या गिर जाना, गिड़गिड़ाना, पैर फटफटाना, नीचे गिर जाना या इस तरह की दिक्कत यदि आपकी बकरियों में देखने को मिले तो आपको लगभग मानो कि हंड्रेड परसेंट तक आपको रिजल्ट आपकी बकरियों में देखने को मिल जाएगा। जहां तक हमने इसका जितने भी इंजेक्शन है उनका प्रैक्टिकल करके देखा और बहुत ही अच्छा रिजल्ट इन बकरियों में पाया है। और रही बात ये सभी के सभी जो इंजेक्शन है ये प्रेगनेंसी सेफ है। यदि आपकी बकरियां प्रेग्नेंट हैं, गाभिन हैं तो भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, या नॉन गाभिन है तो भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। यानी ये इंजेक्शन आपकी बकरियों में किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आपकी बकरियों में देखने को नहीं मिलेगी। देखो जहाँ तक हो सकता है मैंने आपको सही सरल भाषा में समझाने की कोशिश की है, तो जितने भी जो बकरी पालक हैं इस वीडियो को देख रहे हैं वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि ये जब ये बीमारी हो जाती है तो इसमें किस तरह की इंजेक्शन और किस तरह के सिम्टम्स हमारी बकरियों में देखने को मिलते हैं और कैसे इलाज किया जाता है। रही बात ये जो ट्रीटमेंट है, ये ट्रीटमेंट आप दो दिन लगातार आप अपनी बकरियों में करवा सकते हैं। यदि एक दिन में ठीक नहीं होती है तो दो से तीन दिन भी आप इस ट्रीटमेंट को बढ़ा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी नीचे जाके कमेंट में लिखिए। मेरी वीडियो को जितना हो सकता है बकरी पालक या भेड़ पालक उनके साथ आज इस वीडियो को जितना हो सकता है, या वेटरनरी असिस्टेंट उनके साथ वीडियो को जितना हो सकता है शेयर कर दें। मेरी वीडियो को लाइक करें, आपके लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है। मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए इस चैनल पर समय समय पर ऐसे लाता हूँ। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।